इस वीडियो अपडेट में हम बात करेंगे, अगर आप बिहार से दिल्ली के लिए विक्रमशिला एक्सप्रेस ट्रेन से यात्रा करते हैं तो आपके लिए एक बड़ी अपडेट है। कोहरे के कारण इस ट्रेन के यात्रियों के लिए संचालन में कटौती की गई है, जिसकी जानकारी हम आपको इस वीडियो में देंगे। इस वीडियो को शुरू करते हैं उससे पहले हमारे चैनल को नहीं किए सब्सक्राइब तो कर लें सब्सक्राइब। दरअसल ठंड का मौसम बढ़ने की वजह से ट्रेनों के संचालन में परेशानी हो रही है और यही वजह है कि बिहार के भागलपुर जंक्शन से आनंद विहार टर्मिनल को जाने वाली विक्रमशिला एक्सप्रेस ट्रेन अब सप्ताह के सातों दिन के बजाय केवल चार दिन ही चलेगी। इनमें से अन्य दिनों इस ट्रेन का संचालन को कैंसिल करने की बात कही गई है। हालांकि रेलवे की सूचना में शामिल ट्रेन अब एक बार एक साथ नहीं चलेगी और इसके साथ ही अब तक लगभग 1500 लोगों ने टिकट कैंसिल करा रखा है। लेकिन आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपकी ट्रेन किस दिन चलेगी यह हम आपको बताएंगे। अगर आप भागलपुर से आनंद विहार के बीच सफ़र करते हैं तो विक्रमशिला एक्सप्रेस ट्रेन का संचालन मंगलवार और गुरुवार को भागलपुर से आनंद विहार के लिए नहीं किया जाएगा, यानी कि सप्ताह के दो दिन इस ट्रेन का परिचालन रहेगा कैंसिल। वहीं दूसरी दिशा में अगर आप आनंद विहार से भागलपुर के बीच आते हैं तो आपको बुधवार और शुक्रवार को इस ट्रेन का संचालन देखने को नहीं मिलेगा। और इसके अलावे ट्रेन के टाइमिंग में कोई भी परिवर्तन नहीं किया गया है, केवल शेड्यूल में कटौती की गई है। पहले यह ट्रेन डेली चलती थी और जिससे बिहार के तमाम यात्रियों को सुविधा मिलता था, लेकिन कटौती हो जाने के बाद अब यह ट्रेन दो दिन नहीं चलेगी, जिससे पैसेंजरों को दूसरा विकल्प तलाशना पड़ेगा या फिर दूसरे दिन का टिकट कराना पड़ेगा। Train number one two three six eight और one two three six seven की हम बात कर रहे हैं, जो कि Jamalpur Kiul Patna होते हुए आनंद विहार टर्मिनल तक जाती है भागलपुर। यह वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताएं, इस वीडियो को शेयर करें और साथ ही चैनल को करें सब्सक्राइब अन्य ट्रेनों के अपडेट के लिए।